Hello student, welcome to my YouTube channel. CSIR-NET Chemical Science exam के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का प्रोसीजर स्टार्ट हो चुका है। 11 जुलाई 2022 से 10 अगस्त 2022 के बीच में आप ये ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। ऐसे सभी एलिजिबल स्टूडेंट जिन्होंने कि अभी तक फॉर्म फिल नहीं किया है तो पहले जल्दी से जल्दी आपको फॉर्म फिल करना है, क्योंकि लास्ट डेट के भरोसे नहीं रहना है। लास्ट डेट में कई बार कई सारी इश्यूज भी होते हैं जब ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होता है। इस वीडियो में हम CSIR-NET Chemical Science exam के बारे में तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट बातों को डिस्कस करेंगे, जो कि अगर आप इस एग्जाम को देने वाले हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। सबसे पहली बात कि CSIR-NET Chemical Science का exam computer based test mode में होता है, तो ऐसे सभी स्टूडेंट जो कि इस एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं उन्हें कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की अच्छे से अच्छी पहले प्रिपरेशन करनी है, मॉक टेस्ट देने हैं, जिससे कि एग्जाम में आपको ऐसा ना लगे कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट मोड में मुझे कई सारी डिफिकल्टीज आ रही है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट के साथ ऐसा होता है। तो आपको एग्जाम में अपीयर होने से पहले सीबीटी मोड में अच्छी खासी प्रिपरेशन कर लेनी है, मॉक टेस्ट देने हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो कि इस एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं वो पहली बार कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट मोड में एग्जाम देंगे, तो उनके लिए इंटरफेस से फैमिलियर होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, जिससे कि सिली मिस्टेक्स ना हो। CSIR-NET NTA की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आपको मॉक टेस्ट अवेलेबल होंगे, जिससे कि आप इंटरफेस से अच्छे से फैमिलियर हो सकते हैं और एग्जाम के समय आपकी गलतियां करने के चांसेस बिल्कुल कम हो सकते हैं। अब दूसरी इंपॉर्टेंट बात जो कि एग्जाम के पैटर्न को लेकर है, ये जानना बेहद जरूरी होता है कि जिस एग्जाम को हम दे रहे हैं उसका पैटर्न क्या होगा और कैसे उसमें मार्किंग स्कीम होगी। तो यहाँ पर तीन पार्ट में ये पेपर डिवाइड होता है, पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी। पार्ट ए में टोटल 20 क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें से 15 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं। हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होता है, तो पार्ट ए टोटल 30 मार्क्स का होता है। पार्ट ए में जनरल एप्टीट्यूड से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, logical reasoning, graphical analysis, series formation, puzzles, ये सभी टाइप के क्वेश्चन आपको पार्ट ए में पूछे जाएंगे, यानी कि यहाँ पर आपको केमिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं मिलेंगे। अब आता है पार्ट बी। पार्ट बी में टोटल 40 क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें से 35 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं और हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होता है, तो पार्ट बी में टोटल आपके 70 मार्क्स होते हैं। पार्ट बी में आपको केमिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग केमिस्ट्री की जितने भी टॉपिक्स हैं CSIR-NET Chemical Science से, उन सभी टॉपिक के बेसिक जो क्वेश्चंस होंगे वो आपको पार्ट बी में मिलेंगे। वहीं पार्ट सी में टोटल 60 क्वेश्चंस आते हैं, जिसमें से 25 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं। हर क्वेश्चन 4 मार्क्स का होता है। पार्ट सी में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनका लेवल पार्ट बी के क्वेश्चन से थोड़ा हाई होता है। पार्ट सी का हर क्वेश्चन 4 मार्क्स का होता है, तो आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हो कि वहाँ पर जो क्वेश्चंस होंगे वो इतने ज़्यादा ईजी नहीं होंगे, थोड़े ट्रिकी क्वेश्चंस होते हैं जिनमें कि साइंटिफिक कॉन्सेप्ट को अप्लाई करना है और उसके बाद आप आंसर तक पहुंचोगे। तो यहाँ पर पार्ट सी आपको हर करेक्ट क्वेश्चन के लिए 4 मार्क्स देगा, तो डेफिनेटली आपको काफ़ी ज़्यादा फोकस रखना है पार्ट सी पर, क्योंकि पार्ट सी काफ़ी ज़्यादा स्कोरिंग होता है। यहाँ पर आपको 60 क्वेश्चंस हैं और उनमें से केवल 25 क्वेश्चन आपको करने हैं। यहाँ पर एक और इम्पॉर्टेंट बात जो कि नेगेटिव मार्किंग को लेकर है, पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी तीनों में ही वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग होती है। साथ ही साथ आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि तीन पार्ट में ये पेपर डिवाइड है, लेकिन पेपर में तीनों ही पार्ट के बीच में कोई भी गैप नहीं होता। थ्री आवर्स इस पेपर की ड्यूरेशन होती है जिसमें कि आपको इन तीनों ही पार्ट को करना है। इसके अलावा एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट बात जो कि पेपर के मीडियम को लेकर है, जब आप ऑनलाइन फॉर्म फिल करते हो तो उस समय आपको ये बात ध्यान में रखनी है कि अगर आप हिंदी मीडियम सेलेक्ट करोगे तो पेपर आपको बाइलिंगुअल मोड में मिलेगा, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको पेपर मिलेगा। लेकिन अगर आप इंग्लिश मोड सेलेक्ट करते हो तो आपको पेपर केवल इंग्लिश में मिलेगा। तो ये बात भी सभी स्टूडेंट को ध्यान में रखनी चाहिए और इसी के अकॉर्डिंग अपना मीडियम सेलेक्ट करना चाहिए। आई होप कि CSIR NET chemical science exam से रिलेटेड आपके काफ़ी सारे डाउट्स, आपकी काफ़ी सारी क्वेरीज इस वीडियो के थ्रू सॉल्व हो चुकी होगी। आई होप ये video CSIR NET chemical science student के लिए हेल्पफुल रहेगा। Thank you for watching this video.